Hello and welcome to Dikshansh EduTech. मैं आप लोगों का SST टीचर प्रवेश सर। तो आज ओके हम सिविक्स का फर्स्ट चैप्टर यानी कि सिविक्स का first chapter, name of the chapter is diversity in India, यानी कि ओके डाइवर्सिटी क्या है। ओके हम लोग ये बार बार ओके पढ़ भी चुके, ओके हम लोग जानते भी हैं कि हमारे इंडिया क्या है, रिच इन डाइवर्सिटी है। तो आज हम ओके उसी डाइवर्सिटी को ओके जानने की कोशिश करेंगे कि डाइवर्सिटी किस किस चीज़ में है एंड हमारे इंडिया ओके आ, किस लिए okay rich in diversity okay. तो स्टार्ट करते ओके पहले हम देखेंगे कि डाइवर्सिटी क्या है। ओके तो फिगर के थ्रू ओके हम लोग जानने की कोशिश करेंगे कि डाइवर्सिटी क्या है। तो यहाँ पर ओके फिगर देख सकते हैं आप लोग, मीनिंग ऑफ डाइवर्सिटी। यहाँ पर ओके दिख रहा है ओके हमें अलग अलग टाइप के लोग दिख रहा है यहाँ पर। ओके यहाँ पर अलग अलग ओके लैंग्वेज दिख रहा है okay Hindi, Bengali, okay Telugu, okay English, Tamil, Gujarat, okay Dogri, Assamese, Nepali. Okay so all these are the varieties और the different types of language. यहाँ पर okay different type of religion हो गया, Hindu, okay Islam, okay Christian, okay Buddhism, okay सब प्रकार के ओके धर्म भी हमें दिखाई दे रहे हैं। ये सब हमारे इंडिया के अंदर है, जो भी यहाँ पर ओके ये हम इंडिया के अंदर की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगर यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर हमारा इंडिया में डेजर्ट एरिया भी है, ओके प्लेटू एरिया भी है, माउंटेन एरिया भी है, प्लेन एरिया भी है, कोस्टल एरिया भी है। ओके उसी तरह से ओके अगर हम डांस को देखें तो ओके अलग अलग टाइप के ओके डांस भी हम लोग देख सकते हैं। ओके भारतनाट्यम, कथक, ओके कथकली, कुचिपुड़ी, मणिपुरी, मोहिनीनाट्यम, उड़ीसी, ओके सतारिया। अगर फूड देखेंगे तो फूड में भी ओके बहुत सारा ओके डाइवर्सिटी ओके हम लोग देख सकते हैं। अगर ओके यहाँ पर हमारे देश में ओके रहने वाले अलग अलग राज्य का ओके अगर देश सॉरी इस राज्य का ओके हम लोग क्लोथ्स देखें तो क्लोथ्स भी ओके अलग अलग टाइप के ओके पहनते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल ओके ये जो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ ओके अब यहाँ से ओके मैं बता रहा हूँ कि डाइवर्सिटी क्या है, यानी कि diversity means okay different kind of okay जो थिंग्स ओके एग्जिस्ट करते हैं हमारे इंडिया में। हमारे इंडिया में बहुत सारी चीज़ों में ओके क्या है, डाइवर्सिटी है। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे इंडिया में लैंग्वेज में भी ओके डाइवर्सिटी है बहुत ओके यानी कि विभिन्न भाषा में ओके क्या किए जाते, आ, बात किए जाते हमारे इंडिया में। और उसके बाद हमारे इंडिया की अगर फूड की बात करें तो okay different types of food को प्रीफर करते ओके हमारे इंडिया में। अगर क्लोथ्स के बात करें तो different types of ethnic clothes are worn by the people of our country. अगर डांस का बात करें ओके वहाँ पर भी ओके वैरायटी ऑफ डांसेस हमें देखने को मिलते हैं। ओके अगर धर्म के बात करें तो ओके अलग अलग टाइप के ओके धर्म हमारे इंडिया में पाए जाते। तो ओके इसी ओके चीज़ को ओके क्या कहते हैं हम लोग, डाइवर्सिटी कहते हैं। ओके डाइवर्सिटी का मीनिंग क्लियर है। ओके now अब डाइवर्सिटी ओके किस किस चीज़ में ओके ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वो तो डाइवर्सिटी का मीनिंग हो गया ओके वहीं से ओके आप लोगों ने बहुत सारा चीज़ तो सीख लिया है। Now diversity in geographical features, यानी कि हमारे India में नंबर वन तो ओके ज्योग्राफिकल फीचर्स, यानी कि ओके जो भूगोल है हमारे भारत का, ओके भूगोल में ही क्या है डाइवर्सिटी है। वो कैसे, तो यहाँ पर देखिए, अगर ओके हम लोग देखते हैं तो यहाँ पर ओके ये देखते हैं तो ये सब ओके हमारा क्या हो गया, हिमालयन यानी कि माउंटेन एरिया हो गया, ये हो गया ओके हमारा डेजर्ट एरिया हो गया, ओके ये हो गया हमारा प्लेटू एरिया हो गया, ये हो गया हमारा कोस्टल एरिया हो गया, ओके ये जो भी देख रहे हो कि हमारा कोस्टल एरिया हो गया, ओके यहाँ पर भी हिमालयज है, ओके तो ये ओके हमें क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पर, फिर गैंजेटिक प्लेन एरिया दिखाई दे रहा है और यहाँ पर ओके सेंट्रल हाईलैंड ओके दिखाई दे रहा है। यानी कि ज्योग्राफी में यानी कि ओके भूगोल हमारे ओके देश में ओके जो जमीन यानी कि लैंड है ओके लैंड में ही क्या है डाइवर्सिटी है। तो फिर ओके लैंड में ही डाइवर्सिटी है तो ऑब्वियसली ओके उसके अंदर भी ओके डाइवर्सिटी तो रहेगा ही रहेगा। यानी कि ओके जो डाइवर्सिटी एंड ज्योग्राफिकल फीचर्स है ओके ये समझ में आ रहा है ना आपको, ओके ये हमारा India का मैप हो गया, ओके यहाँ पर सभी स्टेट्स का नाम भी दिया है, ओके सबसे इंपॉर्टेंट ओके देखना तो यहाँ पर है, क्योंकि यहाँ पर ओके हमें अलग अलग टाइप के लैंड फॉर्म दिख रहा है, जिसको हम क्या कहते हैं ज्योग्राफिकल फीचर्स कहते हैं, क्योंकि desert okay mountain area, plateau area, semi arid okay area, coastal area, उसके साथ साथ ओके आइलैंड भी ओके हमारे India में। तो ये सब ओके जो भी लैंड फॉर्म है, ये लैंड फॉर्म को हम क्या कहते हैं ज्योग्राफिकल फीचर्स कहते हैं। इसलिए ओके हमारे India में ज्योग्राफिकल फीचर्स में भी क्या है डाइवर्सिटी ओके फर्स्ट ये हमारा हो गया। अब सेकंड देखते हैं ओके किस में डाइवर्सिटी है। सेकंड है डाइवर्सिटी इन लैंग्वेज, ओके ये तो ओके ऐसे ओके आप लोग यहाँ पर अच्छे से देख सकते हैं, Maharashtra, Gujarat, okay all these are the okay states which are okay inside our country. So अगर लैंग्वेज के बात करें तो उसमें भी क्या है डाइवर्सिटी, यानी कि भाषा भी ओके अलग अलग भाषा का प्रयोग किए जाते ओके हमारे India में, यानी कि हिंदी में भी ओके हमारे भारत के लोग बात करते, नेपाली में भी ओके जिस तरह से okay Ladakhi, Kashmiri, Punjabi, Gujarati, Bhilli, Marathi, Konkani, Telugu okay Kannada okay Tamil, Malayalam okay Odia, Bengali, Assamese, Khasi, Nyishi okay Ao, Manipuri, Mizo okay so all these are a different okay types of language which are spoken by the people of our country. यानी कि ये जो ओके बहुत सारा लैंग्वेजेस है, ये सभी लैंग्वेज ओके को हमारे India में क्या किए जाते, यूज्ड किए जाते। एंड ओके सबसे इंपॉर्टेंट अगर हम बात करें तो ऑफिशियली ओके हमारे ओके हिंदी लैंग्वेज को क्या किए जाते हमारे India में, इसका यूज किए जाते okay officially. And okay second English का भी क्या किए जाते ओके यूज़ किए जाते। और संवैधानिक हिसाब से देखिए, कॉन्स्टिट्यूशनली ओके देखा जाए तो 22 लैंग्वेज को क्या किया गया, ओके रिकॉग्नाइज्ड, यानी कि ओके उसे क्या दिया गया, ओके रिकॉग्निशन, यानी कि वो उतना लैंग्वेज ओके जैसे बहुत सारा ओके 22 लैंग्वेज ओके हिंदी ओके Nepali okay Bengali okay ये जो भी ओके 22 लैंग्वेज है उसे हम ऑफिशियल वर्क में भी क्या कर सकते, इस्तेमाल कर सकते। लेकिन ज़्यादातर तो कि हमारे India में या तो हिंदी का ओके यूज़ किए जाते या तो इंग्लिश का ओके यूज़ किए जाते। लेकिन constitutionally okay how many language, 22 language को क्या किया है, रिकॉग्नाइज्ड किया है। लेकिन सिर्फ 22 लैंग्वेज ही नहीं ओके, उसके अलावा भी ओके बहुत सारा ओके डायलेक्ट यानी कि बहुत सारा लैंग्वेज है उसका हमारे India में ओके लोग यूज़ करते हैं। तो उसी को ओके हम क्या कहते हैं, ओके डाइवर्सिटी इन लैंग्वेज, यानी कि लैंग्वेज में भी क्या है, डाइवर्सिटी है। ओके एंड ये किस में रखा गया, ओके ओके एट शेड्यूल में, एट शेड्यूल में ओके हमारे संविधान में ट्वेल्थ शेड्यूल है, तो ट्वेल्थ शेड्यूल का जो एट शेड्यूल है ओके वहाँ पर 22 लैंग्वेज को ओके ऑफिशियली यानी कि ओके कॉन्स्टिट्यूशनली उसे क्या किया गया है, रिकॉग्नाइज्ड किया गया है। Now second is और next point is okay diversity in what, religion. ये तो हम जानते हैं हमारे India में <clears throat> अलग अलग लोग ओके अलग अलग किस्म का यानी कि प्रकार का ओके धर्म का क्या करते, मानते हैं, ओके प्रैक्टिस करते हैं, एडप्ट करते, एंड वो हमारा फ्रीडम भी है। ओके क्यों फ्रीडम है, किसने फ्रीडम दिया है ओके ये वो भी हम ओके डिस्कस करेंगे। तो पहले ओके हम यहाँ पर देखेंगे हमारे India में जैनिज्म है, तो सिखिज्म भी है, क्रिश्चियन भी है, ओके हिंदुज्म भी है, ओके इस्लाम भी है, ओके बुद्धिज्म भी है, इसके अलावा भी ओके बहुत सारा ओके रिलीजन हमारे India में है। तो इसीलिए ओके ये क्या हो गया, डाइवर्सिटी इन रिलीजन हो गया। एंड हमारे India में ओके कोई भी किसी भी धर्म को क्या कर सकते, अपने मर्जी से ओके मान सकते, कोई ओके किसी को ज़बरदस्ती ओके या तो किसी को ओके रोक ओके नहीं लगा सकते। हम फ्री है, किसी भी लैंग्वेज को ओके हम क्या कर सकते, मान सकते। एंड ये जो ओके राइट है, ये जो अधिकार है, ये ओके किसने दिया है, सेक्युलरिज्म। सेक्युलरिज्म कहते हैं उसे हम, ठीक है। Secularism means freedom of, freedom of religion, यानी कि सेक्युलर स्टेट, यानी कि नो रिलीजन। हमारे India में ओके हमारे India का कोई भी ऑफिशियल रिलीजन नहीं है। सेक्युलरिज्म का मतलब ही वही है। हमारे India में ओके कोई भी ओके किसी धर्म को भी क्या कर सकते, मान सकते। All are free to adopt, practice okay any kind of religion in our country which is called a secularism. Okay इसके कारण भी ओके हमारे India में ओके बहुत सारा ओके डाइवर्सिटी है रिलीजन्स में, ठीक है। तो रिलीजन में भी क्या है, डाइवर्सिटी है। Now next is okay festival. <clears throat> अगर फेस्टिवल की बात करें ओके तीन प्रकार के ओके फेस्टिवल यहाँ पर हम लोग बात करेंगे फेस्टिवल में ओके डाइवर्सिटी। एक तो हार्वेस्टिंग फेस्टिवल ओके उसके बारे में बात करेंगे। दूसरा ओके ये हो गया हमारा नेशनल फेस्टिवल हो गया ओके एंड ये हो गया हमारा ओके ये ओके हमारा फेस्टिवल ओके Religious festival, sorry okay sorry religious festival, okay national festival, okay and उसके बाद ओके थर्ड ओके फर्स्ट है हमारा हार्वेस्टिंग फेस्टिवल। हार्वेस्टिंग फेस्टिवल का अगर बात करें ओके तो हमारे India में यहाँ पर देख रहे हो कि हमें ये बैसाखी हो गया, ओके यहाँ पर बिहू फेस्टिवल हो गया, ओके ओनाम फेस्टिवल हो गया, ओके और उसके बाद पोंगल फेस्टिवल हो गया, होली ओके जो हम सेलिब्रेट करते हैं वो भी क्या हो गया, हार्वेस्टिंग ओके फेस्टिवल हो गया, यानी कि हार्वेस्टिंग के टाइम में ओके जो हम रंगों का तिहार मनाते हैं ओके उसे हम क्या कहते हैं, होली कहते हैं। इसी तरह से ओके बाकी और बहुत सारा ओके फेस्टिवल भी हम लोग क्या करते हैं हमारे India में सेलिब्रेट करते हैं। यानी कि ये जो ओके फेस्टिवल है ओके पहले हमें तो ओके क्या दिख रहा था, तीन फेस्टिवल दिखाई दे रहे थे। एक तो हार्वेस्टिंग फेस्टिवल, हार्वेस्ट फेस्टिवल, दूसरा नेशनल फेस्टिवल, ओके तीसरा हमें रिलीजियस फेस्टिवल दिखाई दे रहे थे। ओके तो हार्वेस्टिंग फेस्टिवल भी देखिए कि कितने प्रकार के हार्वेस्ट फेस्टिवल हम लोग हमारे India में ओके सेलिब्रेट करते हैं। उसी तरह अगर नेशनल फेस्टिवल की बात करें तो हम लोग ओके पंद्रह अगस्त के दिन आज़ादी दिवस ओके हम धूमधाम से ओके हमारे India में मनाते हैं, वो भी हमारा क्या है, नेशनल फेस्टिवल है। अगर दूसरा बात करें ओके हमारे father of the nations okay Mahatma Gandhi ji का ओके जो जन्मदिन यानी कि सेकेंड अक्टूबर को भी ओके हम लोग ओके गांधी जयंती के फेस्टिवल में क्या करते हैं हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। उसी तरह से ओके ट्वेंटी सिक्स ओके जनवरी को हम लोग रिपब्लिक डे क्या करते हैं सेलिब्रेट करते हैं। तो हमारे नेशनल फेस्टिवल में ओके हम तीन फेस्टिवल को क्या करते हैं सेलिब्रेट करते हैं। एक तो फिफ्टींथ अगस्त ओके एक second October and third one is twenty six January. Twenty six January okay ये इसी दिन हमारे ट्वेंटी सिक्स जनवरी नाइनटीन फिफ्टी में क्या भी हुआ था, हमारा संविधान भी लागू हुआ था ओके यानी कि हमारे देश को घोषित किया गया था कि हमारा देश क्या है, रिपब्लिक कंट्री है, तो इसीलिए ओके हम लोग उसे सेलिब्रेट करते हैं। महात्मा गांधी जी का ओके बर्थडे तो हम लोग सेलिब्रेट करते ही ओके पंद्रह अगस्त भी हम लोग सेलिब्रेट करते ही, तो इसी को हम क्या कहते हैं, नेशनल फेस्टिवल कहते हैं। और अगर हम लोग रिलीजियस फेस्टिवल की बात करें तो हम लोग ईद भी मनाते हमारे India में ओके गुरु पूर्व ओके भी मनाते और गुरु नानक का ओके बर्थडे के दिन, और उसके बाद बुद्ध पूर्णिमा यानी कि ओके लॉर्ड बुद्ध का ओके जयंती भी मनाते, उसी तरह से ओके दशहरा ओके हम लोग मनाते, उसी तरह क्रिसमस भी मनाते, यानी कि varieties of okay festivals we celebrate okay in our country, यानी कि इसके हिसाब से ओके हमारे फेस्टिवल में भी क्या है, डाइवर्सिटी है। Okay now next topic is diversity in music and dance form, यानी कि हमारी India में डांस फॉर्म में ओके जो हम लोग नाचते हैं ओके उसमें भी क्या है, डाइवर्सिटी है, म्यूजिक में भी डाइवर्सिटी है। तो कैसे, तो यहाँ पर ओके हम लोग पहले डांस का ओके नाम देख लेते हैं। ये जो हो गया भारतनाट्यम हो गया ओके, उसके बाद नटराज हो गया ओके भारतनाट्य ओके नाट्यम, उसके बाद अ, फिर से आ गया ना भारतनाट्यम ओके, कुचिपुड़ी ओके, मोहिनी नाट्यम ओके, उसके बाद कथकली, ओके, उसके बाद कथक हो गया, मणिपुरी हो गया, ओके, उड़ीसी हो गया, ओके, ये सब ओके हमारे डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ ओके ये क्लासिकल डांस है जो हमारे India में ओके क्या किए जाते, इसे फॉलो किए जाते हैं। और यहाँ पर देखते हैं भारतनाट्यम ओके कहाँ का डांस फॉर्म है ये, तमिलनाडु में ओके स्पेशली यहाँ पर किए जाते। उत्तर प्रदेश में ओके कथक यानी कि नॉर्थ India भी कहते हैं ओके, नॉर्थ India का कथक, केरल का ओके केरला का कथकली, आंध्र प्रदेश का ओके कुचिपुड़ी, उसके बाद मणिपुर का मणिपुरी, केरला का मोहिनीनाट्यम, उड़ीसा का उड़ीसी, ओके असम का सतरिया, ओके। तो ये all these are the forms of dance which are okay found in our country, यानी कि डांस में भी क्या है हमारे India में डाइवर्सिटी है। उसी तरह से अगर, अगर हम म्यूजिक की बात करें, ओके इंडियन म्यूजिक की बात करें तो क्लासिकल ओके म्यूजिक हो गया, क्लासिकल म्यूजिक में okay Hindustani style okay Carnatic style हो गया, फोक म्यूजिक हो गया ओके जो हमारे लोकल म्यूजिक हो गया उसमें से okay fusion of okay classical and folk दोनों को ओके मिलाकर भी ओके एक नया प्रकार का ओके आज के दिन हम लोग म्यूजिक का भी क्या करते यूज करते ओके, यानी कि ओके उसे प्रैक्टिस करते हमारे ओके India में। जैसे सुगम संगीत हो गया ओके, जैसे रविंद्र संगीत हो गया, स्पेशली बंगाल में ओके रविंद्र संगीत को ओके एकदम से क्या किए जाते फॉलो किए जाते। उसीलिए हवेली संगीत हो गया, गाना संगीत हो गया ओके, मॉडर्न म्यूजिक हो गया, मॉडर्न में okay rock pop blues okay, उसके बाद jazz okay, metal hard metal okay, thrash metal okay, ये सब ओके वेराइटीज ऑफ म्यूजिक को भी ओके हमारे India में क्या किए जाते ओके फॉलो किए जाते हैं। यानी कि म्यूजिक में भी डाइवर्सिटी है एंड डांस में भी क्या है डाइवर्सिटी है। ओके नाउ देखा जाए तो ओके हमारे फूड में भी क्या है डाइवर्सिटी है। सभी चीज़ों में ओके हम अभी क्या देख रहे हैं डाइवर्सिटी ही देख रहा है। तो फूड में भी ओके डाइवर्सिटी है, यानी कि अलग-अलग, अ, जगह में, अ, क्लाइमेटिक यानी कि ओके वेदर कंडीशन के हिसाब से लोग अलग-अलग फूड को क्या करते हैं प्रिफर करते हैं। अगर देखा जाए ओके तो यहाँ पर एक दो ओके हम पढ़कर दिखाएंगे। कश्मीर का ओके, कश्मीर में कश्मीर के लोग ओके ज़्यादातर ओके गुस्ताबा तबक माज ओके आलू दम ओके दम आलू ओके हाक और करम का साग ओके ये ज़्यादातर ओके वो लोग इसे प्रीफर करते। ओके उसी तरह से अगर उत्तर प्रदेश का देखा जाए तो ओके कबाब हो गया, बिरयानी ओके, बेदमी आलू ओके, कचौरी हलवा ओके, बनारसी चाट ओके ये हो गया। सो यहाँ पर देखिए okay different types of food okay अलग अलग स्टेट में अलग अलग ओके टाइप के फूड को क्या करते प्रीफर करते हैं। यानी कि फूड में भी क्या है डाइवर्सिटी है ओके हमारे India में। जैसे अरुणाचल प्रदेश में ओके अपोंग लोकल ओके ये अल्कोहल टाइप के ओके उसे भी ओके वो लोग यूज़ करते ओके वहाँ का ये हैबिट है या तो ओके ये क्लाइमेटिक कंडीशंस के कारण से ओके, यानी कि ये जो फूड हैबिट है ओके यानी जो हमारे क्लोथ्स हो गया ओके जो हम लोग ओके पहनते तो ये सब किसके ऊपर डिपेंड करते हैं ओके कहीं ना कहीं ओके क्लाइमेटिक कंडीशंस के ऊपर भी डिपेंड करते हैं, है कि नहीं। अब एकदम मोटा वाला ओके कपड़े पहनते ओके जो हिल एरिया है क्योंकि वहाँ पर ठंडा होता है, है कि नहीं। एकदम ओके पतला वाला ओके कपड़े पहनते हम लोग ओके प्लेन एरिया में क्योंकि ज़्यादा गर्मी रहते हैं, है कि नहीं। एकदम जो कंफर्ट के हिसाब से ओके हम लोग फूड एंड क्लोथ्स का क्या करते हैं यूज़ करते हैं।
तो इसी के हिसाब से ओके यहाँ पर मेघालय का अगर ओके देखा जाए तो जदो ओके उसके बाद वेस्ट बंगाल का देखा जाए तो बापालिसा ओके रसगुल्ला, मिष्टी दोई ओके तो ऑल these okay Bihar का देखा जाए तो लिट्टी ओके सत्तू ओके खाजा, खूबी का लाई ओके अनारसा okay tilkut. So all these are the okay different types of food which are practice और which are eaten by the people of our country. ये हम ओके हमारी India के अंदर की ही बात करें, बाहर का बात नहीं कर रहे ओके यहाँ पर जितना भी फूड का नेम है ओके ये सब हमारे India का है, ठीक है। Now next is diversity in clothes, यानी कि ओके हमारे कपड़े का ओके जो हम लोग पहन करते हैं ओके यानी कि जो हमारे हैबिट है कपड़े का ओके उसमें भी क्या है, डाइवर्सिटी है। जैसे ओके यहाँ पर दिख रहे हो कि गुजराती है, ये गुजराती ओके लोग इस तरह के ट्रेडिशनल ओके ड्रेस पहनते। उसी तरह ओके मराठी हो गया ओके मराठा ओके इस तरह का ड्रेसेस पहनते यहाँ पर ओके एकदम फिगर में देखिए आप लोग। तमिल में ओके इस तरह का कपड़े पहनते, बंगाली ओके इस तरह का कपड़े पहनते, पंजाबी ओके ड्रेस ऐसे होते, पारसी का ओके इस तरह का होते ड्रेस, मारवाड़ी का ओके इस तरह का होते, क्रिश्चियन ओके इस तरह का ड्रेस पहनते, सिख इस तरह का ओके ड्रेस पहनते, मुस्लिम इस तरह का ओके, उसके बाद भोरी इस तरह का ड्रेस ओके, कश्मीरी ओके इस तरह का ओके ड्रेस पहनते, भील इस तरह का ड्रेस पहनते ओके। तो यहाँ पर गोरखा हो गया ओके इस तरह का ड्रेस पहनते, यानी कि क्लोथ्स में भी क्या है, डाइवर्सिटी है okay. As I told you that okay clothes and the food habits okay जो है ओके वो कहीं ना कहीं ओके हमारे क्लाइमेटिक कंडीशंस यानी कि ओके हमारे ज्योग्राफिकल ओके जो फीचर्स है ओके उसके ऊपर भी क्या करते हैं, डिपेंड करते हैं। तो गुजरात का अगर देखा जाए तो फिर ओके लहंगा चोली ओके बहुत ही क्या है वहाँ पर ओके प्रचलित है, यानी कि बहुत ही ओके ज़्यादा मात्रा में इसका वहाँ पर ओके यूज किए जाते हैं। पंजाब में ओके सलवार कुर्ता हो गया, कश्मीर में ओके फिरान पैरान ओके और सिक्किम में ओके दम्बुन हो गया। सो इस तरह का ओके अलग अलग स्टेट में ओके अलग अलग टाइप के ओके कपड़े का जो हैबिट है ओके वो भी हमारे India में पाया जाता है, यानी कि क्लोथ्स में भी क्या है, डाइवर्सिटी है ओके। एकदम आप लोग ओके यहाँ से अच्छे से देख सकते हो कि जो भी यहाँ पर है, जो ओके यहाँ पर कपड़े पहन रहे हो ओके वहाँ पर अलग अलग टाइप के दिख रहे हैं कि नहीं। अगर हम लोग फूड का ही देखते हैं यहाँ पर फूड का ओके फूड देखिए कितने प्रकार के ओके फूड का यहाँ पर क्या हो रहा है, यूज हो रहा है। अलग अलग स्टेट में ओके अलग अलग टाइप के क्या हो रहा है, फूड का इस्तेमाल हो रहा है। सो हिमाचल प्रदेश का ओके अलग, उत्तराखंड का ओके अलग टाइप्स ऑफ फूड हैबिट हो गया ओके, चंडीगढ़ का अलग टाइप का फूड हो गया ओके, आंध्र प्रदेश का अलग हो गया, छत्तीसगढ़ का अलग ओके। तो ये all these are the varieties of okay food habit okay in our country. So clothes okay हम लोगों ने कर ही लिया है ओके। क्लोथ्स में भी ओके आप लोग अच्छे से देख सकते हैं यहाँ पर, है कि नहीं, अलग अलग टाइप्स के क्लोथ्स वहाँ पर क्या हुआ है ओके पहने हुए हैं। सभी क्लोथ्स एक ही प्रकार के तो कि हमें नहीं दिखाई दे रहा है, है कि नहीं। सो अब ये तो ओके हम लोगों ने सभी चीज़ में क्या देख चुके, डाइवर्सिटी देख चुके हैं, लेकिन फिर भी ओके चाहे लैंग्वेज में डाइवर्सिटी हो, ओके चाहे रिलीजन में डाइवर्सिटी हो, चाहे फूड में डाइवर्सिटी हो, चाहे ज्योग्राफिकल फीचर्स में डाइवर्सिटी हो, ओके चाहे <clears throat> रिलीजन में डाइवर्सिटी हो, चाहे फेस्टिवल में डाइवर्सिटी हो, ओके चाहे म्यूजिक में डाइवर्सिटी हो, चाहे डांस में डाइवर्सिटी हो, लेकिन ओके हम क्या है, रिच इन डाइवर्सिटी है, क्योंकि ओके हम सब लोग ओके एक होकर ओके वो सभी चीज़ को क्या करते हैं, हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। हम लोग ये कभी भी नहीं कहते कि वो तुम्हारा ओके ये हमारा, ये नहीं कहते। ओके हमारे India में सब लोगों के मिलकर, एंड ये हमारे लोग की बहुत क्या भी है, बेनिफिशियल भी है। ओके मुस्लिम्स को भी ओके हिंदू के फेस्टिवल के बारे में जानने को ओके मिलेंगे, हिंदू को भी ओके बुद्धिस्ट के ओके फेस्टिवल के बारे में जानने को मिलेंगे, है कि नहीं। हम लोग बहुत सारे रिलीजियस फेस्टिवल भी क्या करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं। मुस्लिम्स को बुद्धिस्ट के फेस्टिवल के बारे में भी ओके जानने को मिलेंगे, बुद्धिस्ट एंड हिंदू को मुस्लिम्स का ओके फेस्टिवल के बारे में जानने को मिलेंगे। तो ये एक फ़ायदा है हमारी India में। ओके हमारी India में आ, बहुत सारा ओके भाषा सीखने के लिए ओके अगर आपको इंटरेस्ट है कि ओके हमें तो बहुत ओके सारा बहुत सारा लैंग्वेज को क्या करना है, सीखना है, तो ओके कहीं जाने का ज़रूरत ही नहीं। ओके हमारी India के अंदर ही क्या है ओके हम हम सीख सकते हैं। अगर ओके हमें बहुत सारा ओके अलग अलग प्रकार के हमें डांस सीखने का मन है तो कहीं जाने का ओके ज़रूरत ही नहीं हो कि वो हम हमारे India के अंदर ही क्या कर सकते हैं, सीख सकते हैं। Okay enough okay dances, okay enough okay यानी कि वेराइटीज़ ऑफ डांसेस ओके हमारी India के अंदर ही ओके मिल जाएगा। अगर ओके हम लोग अलग अलग प्रकार के ओके फेस्टिवल सेलिब्रेट करना चाहते हैं तो फिर ओके हम हमारे India के अंदर ही क्या कर सकते हैं, वो अलग अलग टाइप के फेस्टिवल सेलिब्रेट कर सकते हैं। यानी कि ओके हमें ओके कुछ कमी ही नहीं है। ओके हमारा लैंग्वेज भी ओके रिच है, ओके लैंग्वेज भी ओके बहुत सारे लैंग्वेज हमारे India में पाए जाते हैं, है कि नहीं। रिलीजन की बात करें ओके रिलीजन में भी हम रिच है, ओके कोई भी रिलीजन हम क्या कर सकते हैं, मान सकते हैं, क्योंकि ओके हमारी India का संविधान ने ओके हमें क्लियरली कह दिया है कि ओके हम किसी भी ओके रिलीजन को क्या कर सकते हैं, एडॉप्ट कर सकते हैं, है कि नहीं। अब यहाँ पर देखिए, अगर हम देखते हैं यहाँ पर डाइवर्सिटी इन ज्योग्राफी, अगर ओके ज्योग्राफी में डाइवर्सिटी ओके हम लोगों ने देखा कि प्लेन एरिया देखा, प्लेट्यू एरिया देखा, ओके माउंटेन एरिया देखा, है कि नहीं, उसके बाद कोस्टल एरिया देखा, ओके तो ये सब देखना चाहते तो हमें ओके दूसरा देश जाने का जरूरत ही नहीं है। हमारी India ही ओके हम लोग घूमेंगे अच्छे से तो हमारी India ही ओके हमारे लिए क्या है, काफ़ी है। सभी ज्योग्राफिकल फीचर्स ओके हमारी India में क्या है, प्रेजेंट है। एंड ओके सभी ज्योग्राफिकल फीचर्स ओके हम अच्छे से क्या कर पाएंगे, जान पाएंगे। अगर हम लोग ओके लैंग्वेज की बात करें, I told you that okay बहुत सारा ओके लैंग्वेज सीखना है तो कहीं जाने का जरूरत ही नहीं है, हमारी India में ओके रहकर हम बहुत सारे ओके लैंग्वेज क्या कर सकते, सीख सकते। उसी तरह से okay religion, I told you that okay संविधान ने हमें अधिकार दिया है कि हम ओके उस किसी भी रिलीजन को क्या कर सकते, एडॉप्ट कर सकते। ओके, अगर मुझे बहुत सारे रिलीजन के बारे में ओके ज्ञान लेना है तो हमारी India में ओके हम बहुत सारा ज्ञान क्या कर सकते, हासिल कर सकते। फेस्टिवल ओके हम सेलिब्रेट कर सकते, okay music and dance okay हम लोग क्या कर सकते, सीख सकते। ओके, किसी का ओके खाने का ओके बहुत शौकीन है, ओके तो अलग-अलग टाइप के ओके खाना वो पसंद करता है, तो उसके लिए भी कोई ओके दिक्कत नहीं ओके हमारे India में okay more than okay enough okay हमें वैरायटीज ऑफ ओके फूड क्या मिलेंगे हमारे India में मिल ही जाएगा। तो इसीलिए ओके क्लोथ्स की बात करें ओके वो भी यही है, यानी कि हमारे India ओके चाहे ओके सभी चीज़ में डाइवर्सिटी क्यों ना हो ओके, लेकिन हम सब लोग क्या सोचते हैं कि we all are Indians okay, हम सब लोग क्या है, भारतीय है। एंड ओके हम सभी ओके फेस्टिवल को यानी कि ओके दूसरा का ओके दूसरे का फेस्टिवल्स को भी ओके हम लोग सेलिब्रेट करते, वो लोग भी ओके हमारे फेस्टिवल्स को क्या करते, रेस्पेक्ट करते, सेलिब्रेट करते। ये चीज़ ओके हमारे इंडियंस में, क्योंकि ओके हमारे इंडियंस में एक चीज़ तो है ओके वो है रेस्पेक्ट ओके, क्योंकि हम लोग ओके रेस्पेक्ट करते हैं। एंड यही चीज़ ओके हमारे India को क्या करके रखे ओके बात के रखे ओके। अगर हम ज्योग्राफिकली ओके एक दो चीज़ छूटा ओके यहाँ पर अगर हम यहाँ पर देखें, ये तो हम लोगों ने सिर्फ ओके अंदर का देखा, अगर बाहर देखेंगे तो यहाँ पर ओके हमारा बे ऑफ बंगाल है, यहाँ पर अरेबियन सी ओके, यहाँ पर हमारी इंडियन ओशन है। तो ये चीज़ भी ओके हमें, और ऊपर ओके हमारा क्या है यहाँ पर हिमालय से, अब वो चारों ओर से ओके हमारे India को नेचुरल बाउंड्री भी मिला है ओके। ये चीज़ ओके हमारे India को एकदम प्रोटेक्ट करके भी रखा है ओके, यानी कि हमारे India में ओके किसी चीज़ का क्या नहीं है, कमी ही नहीं है ओके। एंड <clears throat> यहाँ पर हमारे India में बहुत सारे लोग ओके अलग-अलग फेस्टिवल्स ओके हम लोग क्या करते, सेलिब्रेट करते, तो इससे ओके हमारा जो यूनिटी ओके जो हमारे बॉन्ड है और ओके क्या होते जा रहे हैं, मजबूत होते जा रहा है। तो इसीलिए ओके हमारी India का जो डाइवर्सिटी ओके वो क्या है, बहुत ही रिच है, यानी कि okay we are rich in diversity okay, we have everything what we want okay. So diversity okay क्या है ओके एंड डाइवर्सिटी हमारे लिए ओके क्यों इंपॉर्टेंट है, किस किस चीज़ में ओके डाइवर्सिटी है ओके वो भी हम लोगों ने भी देखा ओके। और उसके साथ साथ ये चैप्टर के थ्रू ओके हमें ये याद भी हुआ कि हमारे India में ओके किसी चीज़ का कमी नहीं ओके, हम कुछ भी कर सकते हैं ओके, कुछ भी ओके सीख सकते हैं, सभी चीज़ ओके हमारी India के अंदर ही ओके, बस हमें <clears throat> किसका ज़रूरत है ओके देरी है सीखने का। लैंग्वेज में भी ओके नो प्रॉब्लम, किसी भी ओके भाषा में ओके हम लोग क्या कर सकते हैं, बात कर सकते हैं और सीख सकते हैं, उसके लिए ओके हमें बाहर जाने का कोई ज़रूरत ही नहीं है okay. More than enough okay languages are there in our country. So this chapter is all about the diversity okay in India. तो बहुत सारा चीज़ों में ओके हम लोगों ने डाइवर्सिटी देखा ओके। तो ये आप लोगों का ओके सिविक्स का फर्स्ट लेसन था। तो इसी तरह से ओके आ, दूसरे क्लास में मिलेंगे ओके। तब तक के लिए आप लोग ओके अच्छे से पढ़िए ओके, इसी तरह से पढ़ते रहेंगे SST को। तो तब तक के लिए bye okay, have a nice time, फिर से मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में।